अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मास्टर शाहिद। आप देख रहे हैं अपना YouTube channel sewing machine master. दोस्तों, आज हम बटन मशीन की इंतहाई अहम सेटिंग सीखने वाले हैं, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। दोस्तों, ये हमारे पास जोक की बटन अटैच मशीन है। इसका मॉडल नंबर है जे के तीन सौ तिहत्तर। ये जो कि एम बी तीन सौ तिहत्तर की कॉपी है। सबसे पहले हम नीडल बार की हाइट चेक कर लेते हैं। ये नीडल बार की हाइट ज़्यादा है। नीडल बार की हाइट 12 से 13 मिली होनी चाहिए। हाइट सेट करने के लिए ये नीडल बार क्लम्प का जो स्क्रू है इसको हम थोड़ा सा लूज़ करेंगे। अब हम नीडल बार की हाइट 12 मिली कर लेते हैं। जी अब देख सकते हैं नीडल बार की हाइट 12 मिली हो गई है। अब हम नीडल बार क्लम्प का स्क्रू टाइट कर लेते हैं। इसकी नीडल का साइज़ है टी क्यू वन सोलह नंबर। अब हम नीडल लगा देते हैं। ये बटन मशीन का लूपर है। लूपर की ये नोक बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए। लूपर पर किसी किस्म की कोई कट या खराश नहीं होनी चाहिए। ये जो कट है ना, इसके ऊपर ये स्क्रू लगेगा। अब हम ये स्क्रू टाइट कर देते हैं। अब हम लूपर और नीडल की टाइमिंग करेंगे। उसके लिए हमें ये तीन की हल्की वाले दोनों स्क्रू थोड़े लूज़ करने पड़ेंगे। ये आप देख सकते हैं कि लूपर थोड़ा पीछे है। ये जो नीडल का कट होता है ना, लूपर की नोक उसके सेंटर से गुजरनी चाहिए। अब हम लूपर को थोड़ा फॉरवर्ड कर देंगे ताकि लूपर की नोक नीडल के कट के सेंटर से गुजरे।
ओके, अब हम ये जो Needle और looper के दरमियान फासला है इसको कम करेंगे। Looper और Needle के दरमियान बिल्कुल फासला नहीं होना चाहिए। ये looper और Needle के दरमियान बिल्कुल फासला ख़त्म हो गया है। अब ये दोनों स्क्रू हम टाइट कर देंगे जो looper और Needle की टाइमिंग के लिए लूज़ किए थे। ये Needle Guide है, ये यहाँ से बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए। इसको हम एमरी पेपर लगा लेते हैं, थोड़ा फाइन कर लेते हैं। अब हम इसको मशीन पर लगाते हैं। अब हम Needle Guide की टाइमिंग करते हैं। Needle और Needle Guide की सेंटर में जो फासला है ना, वो ज़ीरो इशारिया ज़ीरो फाइव मिली होना चाहिए। अब हम Needle Guide का या स्क्रू टाइट कर देते हैं। जी तो दोस्तों, हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।